Audio Jungle.
Good morning, good afternoon and good evening everyone. आप जब भी ये वीडियो देख रहे हो, CA inter November 23 के एग्जाम्स चालू हो गए हैं एंड आज मैं बात करने जा रहा हूं एडवांस अकाउंट्स के पेपर की, यानी हमारा ग्रुप टू का फर्स्ट पेपर जो 10 नवंबर को आपका एग्जाम है, टेंथ नवंबर को आपका एग्जाम है। उस एडवांस अकाउंट्स के पेपर की किस तरीके से आप लास्ट डे रिवीजन करोगे, किस तरीके से आप अपने फाइनल रिवीजन को शेप करोगे, आज हम उस चीज पर डिस्कशन करने जा रहे हैं। मैंने अकाउंट्स का last day revision strategy video already डाल दिया था, टैक्स का 1.5 डे रिवीजन वीडियो स्ट्रैटेजी ऑलरेडी आ चुका है। इस तरीके से सारे सब्जेक्ट के रिवीजन स्ट्रैटेजी आपको दिखेंगे Naveen classes words of wisdom channel पे। लॉ का भी आ चुका है। अब मैं एडवांस अकाउंट्स का ये रिवीजन स्ट्रैटेजी डाल रहा हूं। आज के इस एडवांस अकाउंट्स के रिवीजन स्ट्रैटेजी डिस्कशन में मेरे को बच्चों को दो पार्ट में डिवाइड करना होगा। एक वो बच्चे जो सिर्फ जो सिर्फ इस अटेम्प्ट में ग्रुप टू का एग्जाम देने वाले हैं, जिनका ग्रुप वन हो चुका है उनको नवंबर 23 में सिर्फ ग्रुप टू देना है, या फिर वो बच्चे जो दोनों ग्रुप का एग्जाम दे रहे हैं, ग्रुप वन कंप्लीट होने के बाद उनका ग्रुप टू का एग्जाम चालू होगा। जिनका सिर्फ एक ही ग्रुप है, यानी जिनको सिर्फ ग्रुप टू देना है, उनके पास रिवीजन के लिए कितना टाइम वो डिवोट करे उसकी कोई कमी नहीं है। 10 तारीख को एग्जाम है। जैसा कि मैंने अकाउंट्स में भी बोला था, एडवांस अकाउंट्स में भी सेम, एटलीस्ट तीन दिन आपको देने चाहिए ऑन दी फर्स्ट पेपर और दी एडवांस अकाउंट्स का पेपर का फाइनल रिवीजन में। तो जो बच्चे सिर्फ ग्रुप टू कर रहे हैं, ग्रुप टू अपीयर कर रहे हैं, उनको सेवेंथ, एट्थ एंड नाइन्थ नवंबर को अपना एडवांस अकाउंट्स का रिवीजन करना है और टेंथ नवंबर को आपका एग्जाम है। जो बच्चे दोनों ग्रुप का एग्जाम दे रहे हैं, जिनका ग्रुप वन का एग्जाम के बाद ग्रुप टू शुरू होगा, आठ तारीख को आप टैक्स का एग्जाम दे के आओगे। आठ तारीख की इवनिंग, नौ तारीख का पूरा दिन और दस तारीख का मॉर्निंग का स्लॉट आपके पास अवेलेबल रहेगा टू रिवाइज ग्रुप टू। सबसे पहले इन बच्चों को मैं बोल दूं, बच्चों ग्रुप टू एक ओवरऑल न्यू जर्नी है। ग्रुप वन आपका कैसा भी गया हो उससे कोई मतलब नहीं है। ग्रुप टू एक नया जर्नी, एक नया एग्जामिनेशन है। अगर ग्रुप वन आपका अच्छा नहीं गया तो उसके कारण ग्रुप टू नहीं देने जाना या ग्रुप टू का एग्जाम अच्छे से नहीं देना, यह बहुत बड़ी मिस्टेक है जो बच्चे करते हैं। अगर मेरा ग्रुप वन कोई कारण से नहीं भी होता है तो मेरे पास चांस है कि मैं ग्रुप टू करके ग्रुप टू को कंप्लीट कर सकूं। अगर आप ये करते हो तो आपका बर्डन उतना ही कम होगा जितना आपका सिर्फ ग्रुप वन पास होने से होता। तो कभी भी ग्रुप टू को ग्रुप वन के एग्जाम कैसा गया उसके हिसाब से कभी भी प्रिपेयर ना करें। आप हमेशा ग्रुप टू को एक नया प्रिपरेशन, नया स्टार्ट मान के प्रिपेयर करें, रिवाइज करें।
तो ध्यान रखिएगा, ग्रुप वन में कैसा भी गया, टैक्स का पेपर कैसा भी गया, इससे एडवांस अकाउंट्स के पेपर पे इफेक्ट नहीं आना चाहिए। ये ग्रुप टू का वो पेपर है जो आपको 60 अब बहुत इजीली दिला सकता है। ग्रुप टू में हमारे पास चार पेपर है, advance accounts, audit, EISSM, FM eco. Advance accounts, FM eco में अगर आप ट्राई करते हो, मेहनत करते हो, 60 स्कोर करते हो, तो बैलेंस दो थ्योरी सब्जेक्ट में सिर्फ आपको 40-40 लाना पड़ेगा। तो ये दो सब्जेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है from the view point of marks. अगर हमने यहां मार्क्स उठा लिया तो हमारा ग्रुप टू सिक्योर्ड है, हम ग्रुप टू अच्छी तरीके से पास कर पाएंगे। तो फाइनल रिवीजन करते समय प्लीज ग्रुप वन के पेपर का इफेक्ट ग्रुप टू पे मत आने देना। सबसे पहले मैं बात करूंगा उन बच्चों से, उन बच्चों से जिनका सिर्फ ग्रुप टू का एग्जाम है। आपको जैसे मैंने बताया सेवेंथ, एट्थ एंड नाइन्थ देना है फॉर ग्रुप टू का फाइनल रिवीजन। सबसे पहले आपको यह ध्यान रखना है कि जैसे ग्रुप वन में मैंने बोला आपको थोड़ी रिटन प्रैक्टिस करनी है। आप लास्ट डे में जब रिवीजन करते हो, अगर कुछ क्वेश्चन आप हाथ से बना के जाओगे, जो अच्छे पोर्शंस है जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, अगर वो हाथ से बना के जाओगे तो एग्जाम में जो ये प्रॉब्लम आती है ना, कभी कभी सर 50%, 60%, 70% बना के हम रुक गए, हमको समझ में नहीं आ रहा है आगे कैसे प्रोसीड करें, वो प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो यू शुड इंश्योर कि आप सिर्फ रिविजन नहीं कर रहे हो या सिर्फ देख नहीं रहे हो, कुछ क्वेश्चन हाथ से भी बना रहे हो, क्योंकि आपके पास तीन दिन का टाइम है, आप इसको बहुत अच्छे से कर सकते हो। इसीलिए आपको ज्यादा से ज्यादा रिटन प्रैक्टिस पर इंसिस्ट करना है। सर चैप्टर्स का रिटन प्रैक्टिस करना है कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का भी? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का written practice as such last days में जरूरी नहीं है, तो भी जो प्रैक्टिकल या न्यूमेरिकल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है like EPS, like income tax AS 22, इनके अगर कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चन आप हाथ से बना के जाओ जो अच्छे पोर्शन है, जैसे राइट शेयर के केस में ईपीएस कैसे निकालते हैं, डाइल्यूटेड ईपीएस का एक क्वेश्चन कर लिया, मैट वाली कंपनीज कैसे अपना डेफर्ड टैक्स कैलकुलेट करती है, ये सब क्वेश्चन अगर आप करके जाओगे तो एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा आपके पेपर को फटाफट कंप्लीट करने में। मैंने एडवांस अकाउंट्स के लिए इस टर्म के लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, मैराथन के वीडियो सारे अपलोड कर रखे हैं। अगर आप ये पहला वीडियो देख रहे हो नवीन क्लासेस के चैनल पे तो वो सब आप देख सकते हो। नवीन क्लासेस के चैनल को थोड़ा सा घाटिए, आपको सब मिल जाएगा। नहीं मिल रहा है तो हमारी टीम के साथ कॉन्टैक्ट कीजिए, they will help you with the available resources. सात तारीख को आप करोगे buyback, ESOP, liquidation, internal reconstruction. ये चार चैप्टर 20 मार्क्स कंसिस्ट करेंगे एग्जाम पेपर का। और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में 4, 5, 29, 20। ये मैं आपको बता रहा हूं, अगर ये आपका फटाफट हो जा रहा है और भी टाइम बाकी है तो नेक्स्ट डे का भी एक चैप्टर आप पहले कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे you can start your banking का चैप्टर या you can start your amalgamation का चैप्टर, सो दैट अगर आपके पास टाइम है तो उसको वेस्ट करने से अच्छा यूटिलाइज किया जाए। तो पहला सात तारीख को आपको चार चैप्टर करने हैं और चार अकाउंटिंग स्टैंडर्ड करने हैं। आठ तारीख को आप करोगे अमलगमेशन, सुबह उठे उठे।
फिर उसके बाद कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कर लिया 24, 26, 17, 18, दो कर लिया 24, 26। फिर आप जाओगे पार्टनरशिप करोगे। पार्टनरशिप क्योंकि बहुत बड़ा है तो पार्ट बाई पार्ट चलना, पहले डिसोल्यूशन कंप्लीट करना, डिसोल्यूशन गार्नर मरे, फिर पीस मील में जाना, देन अमलगमेशन में जाना, amalgamation of firms and then last में कन्वर्जन में जाना, इस तरीके से करने का है। उसके बाद फिर दो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कर लिया, then you go to banking chapter. इस तरीके से नेक्स्ट डे में आपको 3 चैप्टर करने हैं और 4 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड करने हैं। नाइन्थ को 2 चैप्टर हमारे बचे, एनबीएफसी और कंसोलिडेशन, क्योंकि लास्ट डे बैंकिंग किया हुआ है, सुबह उठते ही पहले एनबीएफसी करेंगे, कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स कर लेंगे जो बचे हुए हैं, फिर कंसोलिडेशन करेंगे। कंसोलिडेशन को मैं लास्ट में इसलिए दे रहा हूं और थर्ड डे मैंने कम इसीलिए रखा है क्योंकि कंसोलिडेशन में थोड़ा रिटन प्रैक्टिस लगेगा। कोई बच्चा अगर कंसोलिडेशन छोड़ के जा रहा है, मैं बोलूंगा रिस्क मत लीजिए, क्योंकि लास्ट टर्म में इंस्टीट्यूट ने पार्टनरशिप को हटा के 2 क्वेश्चन कंसोलिडेशन के डाल दिए थे। मैं ये नहीं बोल रहा हूं इस साल भी या इस टर्म में भी ऐसा ही होगा, बट क्योंकि वो किया हुआ है, ऐसे एब्रप्टली पूरा छोड़ के जाना सही नहीं है। अगर कोई बच्चा कंसोलिडेशन के बड़े सम नहीं भी कर पा रहा है, जो छोटे छोटे सम है, माइनॉरिटी इंटरेस्ट का कैलकुलेशन, गुडविल का कैलकुलेशन, डिविडेंड के एडजस्टमेंट या फिर, अ, रिलेटेड टू वो अनरियलाइज्ड प्रॉफिट के एडजस्टमेंट, जो छोटे छोटे 5-5 मार्क के क्वेश्चन थे, कम से कम वो आप देख कर जाइए। प्रॉफिट एंड लॉस कंसोलिडेटेड देख के जाइए, वो एकदम इजी होता है। इतना भी आप करके जाएंगे तो हो सकता है कि 15 मार्क के एक क्वेश्चन में 5 मार्क 10 मार्क आप अटेम्प्ट कर पाओ। तो इस तरीके से नेक्स्ट तीन, तीन दिन का आपको ये प्रिपरेशन का स्ट्रेटेजी अपना रखना है। इस तरीके से अगर आप करेंगे तो वन बाय वन चीजें आपकी कनेक्ट होना शुरू हो जाएगी, कनेक्ट होती चली जाएगी। जो 10 तारीख का सुबह वाला टाइम रहेगा आपके पास, आप कुछ नहीं करेंगे, सारे एएस का एक रिवीजन लगाएंगे। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के रिवीजन के लिए मैंने मैराथन में पूरा एक समरी नोट बनाकर बच्चों को दिया था, अराउंड 20 पेजेस का कुछ समरी नोट होगा। वो 20-25 पेजेस अगर आप ले लेते हो और उससे कर लेते हो, आपको अलग से कुछ नहीं करना, सिर्फ 20 पेज में सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कवर हो जाएंगे। हमारे, अ, मैराथन के, मैराथन के जो वीडियोज है उसके डिस्क्रिप्शन में भी होगा, नहीं होगा तो हमारी टीम से ले लीजिएगा, वो आपको बहुत हेल्प करेगा। जिन बच्चों का सिर्फ ग्रुप 1 कंप्लीट हो गया और ग्रुप 2 का एग्जाम वो देने जा रहे हैं, उनके पास थोड़ा टाइम कम रहेगा। 8 को जब आप टैक्स का एग्जाम दे के आएंगे, ग्रुप 1 कंप्लीट हुआ हुआ रहेगा, 4 पेपर हो गए, आप बहुत थके हुए होंगे क्योंकि टैक्स में बहुत ज्यादा मेहनत करके आप गए हो। तो उस केस में 8 तारीख को हम लोग 3-4 घंटे से ज्यादा नहीं दे पाएंगे। उसके बाद हम लोगों को एक नींद लेनी चाहिए सो that हम नेक्स्ट दिन वापस फ्रेश उठे और पूरा 9 तारीख को प्रॉपरली यूटिलाइज कर सके। मेन 9 तारीख है, इस दिन हमको बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से यूटिलाइज करना है। 10th को हमारे पास सुबह सुबह का समय रहेगा जिसको हम प्रॉपरली यूटिलाइज करने की कोशिश करेंगे। 8 तारीख को जब आप आओगे, 8 तारीख को जब आप आओगे, ओके एक बात और बोल दूं, रिटन प्रैक्टिस आपको भी करना है।
कुछ क्वेश्चंस हाथ से बना के जाने हैं, बट आप उतने नहीं बना पाओगे जितने वो दूसरे वाले स्टूडेंट्स बना पा रहे हैं, क्योंकि आपके पास टाइम कम है। इसीलिए आपको क्या करना चाहिए, जो टेक्निकल इश्यूज है हर चैप्टर के, सिर्फ उसका एक क्वेश्चन हाथ से निकाल लो। जैसे बाईबैक में लिमिट्स ऑफ बाईबैक, वो तीन कंडीशन लोअर ऑफ दी थ्री करके हम कैलकुलेट करते हैं। अगर ईसॉप की बात करूं तो वो अर्निंग बेस्ड वेस्टिंग, पहला साल दो ईयर का वेस्टिंग पीरियड, दूसरे साल तीन ईयर का वेस्टिंग पीरियड, वो वाला एक क्वेश्चन देख। लिक्विडेशन में एक बार लिस्ट बी कंट्रीब्यूटरी हाथ से निकाल लो। Equity share holder of different class को पैसा जो बांटते थे उसको हाथ से निकाल लो। It will help you in exam. तो वो जो टेक्निकल पॉइंट्स है उनका अगर एक क्वेश्चन भी आप हाथ से देख लेते हो काम हो जाएगा। आपको आठ तारीख को करना है बाईबैक, ईसॉप, लिक्विडेशन, तीन चैप्टर ट्वेंटी मार्क्स, और साथ साथ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सेवनटीन और ट्वेंटी, सेवनटीन और ट्वेंटी। सेवनटीन में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो टेन परसेंट क्राइटेरिया, उसको अच्छे से देख लेना, उसका क्वेश्चन देख लेना। और ट्वेंटी हमारा प्रैक्टिकल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, ईपीएस निकालने का फटाफट हो जाएगा। अगर इसके बाद जान बचे कुछ करना चाहो तो इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन का एक चैप्टर कर लेना, कर लेना। नाइन्थ को हमारे पास पूरा दिन है जिसमें अपने को सबसे ज्यादा मेहनत करनी है। सुबह सुबह उठते ही मैं लिखना भूल गया, सबसे पहले इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन करेंगे, अमलगमेशन करेंगे, उसके बाद अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फोर फाइव ट्वेंटी नाइन करेंगे, फोर फाइव ट्वेंटी नाइन। ये करने के बाद जाएंगे पार्टनरशिप, फिर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी सिक्स करेंगे, फिर आप जाओगे बैंकिंग और एनबीएफसी में। ये नौ तारीख हमारे लिए बहुत मेहनत वाला रहने वाला है, क्योंकि इस दिन में हमको मेजॉरिटी सारी चीजें कवर करनी है। नेक्स्ट डे टेंथ को आप सुबह सुबह उठ के कंसोलिडेशन करोगे, तीन घंटे, तीन घंटे ढाई घंटे आप अपना टाइम देकर कंसोलिडेशन करोगे। कंसोलिडेशन में बैलेंस शीट की चीज लास्ट में देखना, पहले प्रॉफिट एंड लॉस देख लेना, एडजस्टमेंट्स देख लेना, फिर बैलेंस शीट देखना, और उसके बाद जो बचे हुए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है वो आप करोगे। तो अगर आपके पास थोड़ा आठ तारीख को टाइम हो गया, आप इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन कर पाते हो, तो नौ तारीख को जो बचे हुए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है उसमें दो तीन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड करने से थोड़ा रिलीफ हो जाएगा, तो दस तारीख को आप आराम से कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। टाइम शॉर्ट है, हमको इसी टाइम के अंदर पूरे सब्जेक्ट को रिवाइज करना है, तो प्रॉपरली हमको ध्यान रख के ये रिविजन तीन दिन का शेड्यूल किया गया है। अब जो बच्चे, बहुत सारे बच्चे मेरे को भेजते हैं ग्रुप टू में जनरली, सर पार्टनरशिप छोड़ दूं क्या, सर कंसोलिडेशन छोड़ दूं क्या? अगर आप कोई भी एक चैप्टर छोड़ रहे हो, रिमेंबर बाद बाकी सारे चैप्टर हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी के साथ कंप्लीटेड रहने चाहिए, ताकि कोई कारण से अगर वो आ जाए जो छोड़ा हुआ था उसको मैं छोड़ू चॉइस में, तो बाद बाकी सारी क्वेश्चंस मैं अटेम्प्ट कर सकूं। तो पार्टनरशिप या कंसोलिडेशन में कुछ छोड़ना चाहो तो मैं ज्यादा बोलूंगा पार्टनरशिप आप इग्नोर कर सकते हो, but in that case consolidation को बहुत सॉलिड करके जाना। And consolidation my dear students please take it in mind, जो बुक में दिया हुआ क्वेश्चन है वहीं से आएगा, बाहर से नहीं देता इंस्टीट्यूट, क्योंकि ऑलरेडी इंस्टीट्यूट ने अपने मैट में होलिस्टिकली बहुत सारी चीजें कवर कर रखी है इन ऑल डेप्थ। तो जो हमने क्लास में किया उससे बाहर कुछ नहीं आएगा। बैलेंस शीट का अगर एक वो क्वेश्चन कर लेते हो मास्टर प्रॉब्लम वाला, तो अलग से कुछ करना ही नहीं पड़ेगा बैलेंस शीट में, क्योंकि उस क्वेश्चन के अंदर सारे एडजस्टमेंट्स ऑलरेडी दिए हुए हैं।
इस तरीके से एडवांस अकाउंट्स का लास्ट डे रिवीजन अगर आप अपना शेप करते हो, मेरे को लगता है आप दो दिन में प्रॉपरली, तीन दिन में प्रॉपरली अपना रिवीजन कर पाओगे एंड आपका एग्जाम बहुत अच्छा जाएगा। All the best to all of you. Marathon के वीडियोस रेफर कर सकते हो, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की समरी रेफर कर सकते हो, मैराथन का क्वेश्चन रेफर कर सकते हो, इससे बहुत आपको फायदा होगा and you will do good. अगर हुआ अच्छा तो हो सकता है एग्जाम में पेपर उन्हीं क्वेश्चन से आपको देखने मिले। Thank you so much everyone, study hard, all the best, bye bye.